हेलो दोस्तों वेलकम टू आरके वीडियोस आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं छतियर के बेस्ट यूनिवर्सिटी में से एक डॉक्टर सीवी रमन यूनिवर्सिटी के बारे में तो बिना किसी देरी करते हुए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं झाल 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 तो दोस्तों आपने देखा डॉक्टर सीवी रमन यूनिवर्सिटी का केंपस व्यू अब आगे और हम इस यूनिवर्सिटी के बारे में जानते हैं डॉक्टर सीवी रमन यूनिवर्सिटी की स्थापना 3 नौबर 2006 को जिलाब लासपूर 36 गड़ में हुआ था इस यूनिवर्सिटी का केंपस एरिया लगभग 55 एकड़ में फैला हुआ है या यूनिवर्सिटी यूजिसी द्वारा अप्रूवड और AICTE, NCTE, BCI द्वारा अप्रूवड है इस यूनिवर्सिटी को नैक द्वारा B प्लस ग्रेड मिला हुआ है आगे हम एड्रेस के बारे में देखते हैं डॉक्टर सीवी रमन यूनिवर्सिटी फर्गी रोड पोटा जिला बिलासपूर 36 गड़ में बना हुआ है और इसकी बिलासपूर से कनेक्टिवीटी की बात करें बाई एर बिलासा देवी केवट एरपोर्ट बिलासपूर से 42 किलोमेटर की दूरी पर डॉक्टर सीवी रमन यूनिवर्सिटी बना हुआ है और बाई रेलवे की बात करें तो 34 किलोमेटर की दूरी पर डॉक्टर सीवी रमन यूनिवर्सिट बना हुआ है और कोटा में भी रेलवे स्टेशन है जिसकी दूरी यूनिवर्सिटी से लगबग 2 किलोमेटर की है आगे हम फेसलेटी के बारे में देखते हैं डॉक्टर सीवी रमन्ज यूनिवर्सिटी में अलग-अलग डिपार्टमेंट में अलग-अलग लैब और वर्क्शॉप बने हुए हैं इस कॉलेज में दीन द्याल उपाध्या कॉंसल केंद्र योजना भी चलाया जाता है जो वित्यार्थियों के लिए रोजगार मुफ़निया कराता है इस कॉलेज में open and distance instruction की भी स्वीधा है जिससे दुरव्त्य सिक्षा प्राप्ऱ कर सकते हैं इसकॉलेज में NSDC academy भी है जिससे हम short term courses कर सकते हैं इस कॉलेज में NCC और NSS की भी स्वीधा है इस college में transportation की भी स्विधा है, इस university के अंदर sport और dispensary की भी स्विधा उपलबता है आगे हम admission के बारे में देखेंगे इस university में online एवं offline दोनों ही माध्यम से admission लिया जा सकता है और admission से संबंधी जनकारी के लिए इन नंबरों पर संपर्ग कर सकते हैं आगे हम courses के बारे में देखेंगे इस college में engineering एवं technology फिल्ड में mechanical, civil, electrical एवं electronics, electrical एवं communication और computer science आदी engineering courses आफर किये जाते हैं और master degree के बात किरें तो digital communication power system, computer science, production engineering, software engineering आदी engineering courses आफर किये जाते हैं research program में PhD और M field courses आफर किये जाते हैं और pharmacy field में D pharma, B pharma courses आफर किये जाते हैं arts में B.A.M.A. in English, Hindi, History, Geography, Economics आदी courses आफर किये जाते हैं और arts field में B.L.I.B., M.L.I.B. और MSW social work आदी courses आफर किये जाते हैं education field में B.A.M.A. courses आफर किये जाते हैं और management field में B.B.A., M.B.A., P.G. diploma courses आफर किये जाते हैं information technology field में M.C.I.T., M.C.C.S., P.G.D.C.A., B.C.A., D.C.A. आदी courses आफर किये जाते हैं और law field में L.L.B., L.L.M., B.A. L.L.B., B.Com. L.L.B. courses आफर किये जाते हैं commerce field में B.Com., M.Com. आदी courses आफर किये जाते हैं journalism and mass communication में बात करें तो B.G.M.C. और M.J.M.C. courses आफर किये जाते हैं science की बात करें तो B.A.C., math, biology, microbiology, biotechnology, computer science में B.A.C. किये जा सकते हैं और M.C. की बात करें तो M.C. in biology, botany, microbiology, biotechnology, geology आदी courses आफर किये जाते हैं physical education की बात करें तो B.P.E.S., M.P.E.S. course आफर किये जाते हैं और साथ ही साथ open and distance education में U.G. एवं PG degree दोनों ही प्रोग्राम में courses आफर किये जाते हैं B.B.A., M.B.A., B.Com., M.C.A., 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 IT, Math, MA, Hindi, BA, B.Sc. आदी courses open and distance education में भी किये जा सकते हैं आदी और भी courses इस college से किये जा सकते हैं placement की बात करें तो Dr. C.V. Raman University के placement की बात करें तो यहां बहुत सारे कमपनिया विजिट करती हैं जैसे की विपरो, Tata Motors, Vedanta, AXIS Bank, Mahendra, Airtel, आदी कमपनिया विजिट करती हैं और student के skills के अनुसार recruit करती है और package भी उसके skills के base पर ही offer किये जाते हैं इस university के hostel की बात करें तो इस university के hostel की बात करें तो girls एम boys दोनों के लिए separate hostel provide किया गये हैं और room भी well furnished और attached बात के साथ आता है boys hostel का view कुछ इस प्रकास से दिखाए देता है और gym का view कुछ इस प्रकास से दिखाए देता है सो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं किसी ऐसी ही वीडियो में तब तक के लिए good bye ऐसी related वीडियो देखने के लिए इस channel को subscribe करें और bell icon को भी दबाएं करें करें पुछ में